नमस्कार, आप देख रहे हैं India ki Baat. मैं Abhisar Sharma और मेरे साथ हैं भाषा और Urmilesh. और आज इन तीन मुद्दों की चर्चा हम आपके सामने करने जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में judge के सामने एक कुख्यात gangster की हत्या, यहां कानून का निजाम है, यह रामराज है या जंगलराज? मुद्दा नंबर दो, पहलवान बेटियों के सामने सरकार झुकी, मगर क्या मोदी सरकार पर विश्वास किया जा सकता है? मुद्दा नंबर तीन, एक बड़ा ट्रेन हादसा, मगर पूरा मीडिया प्रधानमंत्री Narendra Modi का महिमामंडन कर रहा था। शुरुआत करना चाहेंगे हम उत्तर प्रदेश की घटना, और न सिर्फ उत्तर प्रदेश की घटना, समानांतर पर तो देखिए कि Manipur में क्या चल रहा है। उत्तर प्रदेश में एक judge के सामने कुख्यात gangster जीवा की हत्या कर दी जाती है। याद कीजिए, Atiq Ahmed को भी इसी तरह से मौत के घाट उतार दिया गया था पुलिस की मौजूदगी में। यह हो क्या रहा है? और सबसे बड़ी बात, Manipur में भी भाजपा से हालात कंट्रोल नहीं हो रहे हैं, Maharashtra में भी हालात बद से बदतर हो रहे हैं, मगर क्या इन राज्यों में जो हो रहा है कोई जंगलराज की संज्ञा देगा, जंगलराज कहेगा? क्या है इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करते हैं भाषा से।
अभिसार, एक बात जो साफ दिखाई दे रही है कि उत्तर प्रदेश में जिस तरह से बुलडोजर और इंकाउंटर्स का दौर शुरू किया था Yogi Adityanath ने, वह दिखा रहा है कि पूरा अपराध, अपराध की दुनिया कानून व्यवस्था को ध्वस्त कर रही है और इसकी जिम्मेदारी 100% योगी सरकार पर जाती है। और साथ ही साथ देखिए जिस तरह से दलित बच्चियों के साथ अपराध घनघोर हो रहे हैं, शांति है यानी जंगलराज, रामराज, क्या होगा इस प्रदेश का और देश का, वो हमारे सामने है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है कि आज की तारीख में जो उत्तर प्रदेश में हो रहा है, इसकी कल्पना तो फिल्मों में भी नहीं की जा सकती। मिर्जापुर जैसी वेब सीरीज है, रंगबाज जैसी वेब सीरीज हैं, जहां पर उत्तर प्रदेश में बदहाल कानून व्यवस्था को लेकर एक कल्पना चित्र तैयार किया जाता है, मगर जो इस वक्त उत्तर प्रदेश में हो रहा है वो तो कल्पना से भी विचित्र है। तमाम हदों को पार किया जा रहा है, पुलिस की मौजूदगी में Atiq Ahmed को मार दिया जाता है, एक gangster को मारा जाता है, और कहीं ना कहीं अदृश्य ताकतों को ऐसा लगता है कि इससे पार्टी विशेष को वोट्स मिलेंगे। अपने आप में हम इस राज्य को, इस देश को एक बनाना रिपब्लिक बना रहे हैं जो शर्मनाक है। आप बताएं Urmilesh जी, क्या है इस मुद्दे पर आपका पंच?
देखिए अभिसार, मुझे कई बार लगता है कि उत्तर प्रदेश जैसे राज्य के बारे में जब बात की जाती है, जंगल राज से उसका, उसकी तुलना की जाती है, तो ये जंगल राज वाला रूपक जो है वो मुझे बहुत मिसफिट लगता है उत्तर प्रदेश जैसे राज्य के बारे में या कई अन्य राज्यों के बारे में भी। गवर्नेंस के मामले में ये सरकार, ये राज्य जो है वो बिल्कुल जीरो हो गया है। जंगल में स्टेट मशीनरी नहीं होती है, लेकिन राज्य में, लोकतांत्रिक स्टेट में एक स्टेट मशीनरी होती है। यहाँ स्टेट मशीनरी ऐसा लगता है कि उसका विलोप हो गया है। ऐसा लगता है कि एक ऐसी मिलीभगत है अपराधियों से जो दोनों मिलकर चीज़ों को अपने ढंग से चला रहे हैं।
भाषा, वो तस्वीर मुझे याद है, जज साहब जो हैं वो मेज के नीचे जा छुपे थे जब वो हत्यारा आता है और gangster को मौत के घाट उतार देता है। दुख की बात यह है कि अभी भी कुछ ऐसे लोग हैं जो ये कहेंगे कि देखो विकास दुबे की गाड़ी पलटाई अच्छा किया, Atiq Ahmed को मारा अच्छा किया, सभी अपराधी थे। और अब जीवा जो एक और कुख्यात gangster वो भी मर गया, वो भी अच्छा हुआ, मगर ये सब भूल रहे हैं, ये सब कानून के सामने हो रहा है, जज साहब के सामने। जज साहब को अपनी जान बचाने के लिए छुपना पड़ता है। अरे कितना अंधभक्ति कर, करोगे, कितने अंधे रहोगे, अपने सामने कानून का निजाम बद से बदतर हो रहा है।
और देखिए, हाँ, और देखिए मुझे लगता है कि अपराधी जब सरपरस्त हो जाते हैं सत्ता के, तो इस तरह से अपराध लगातार फैलते रहते हैं। इसका सीधा सीधा कनेक्शन पॉलिटिकल पावर से है। Yogi Adityanath जब बोलते हैं, वो बतौर मुख्यमंत्री नहीं बोलते, एक चुने हुए लोकतांत्रिक प्रदेश के मुख्यमंत्री के तौर पे वो कैसे बोल सकते हैं कि इसको ध्वस्त कर देंगे, उसको मिटा देंगे, उसको ढहा देंगे। जो एनकाउंटर की पूरी सीरीज चली है, जिस तरह से बुलडोजर चला है, तो ठोक देंगे, तो ठोक देना आपके लिए प्राइड है।
ठोक देंगे, ठोक देंगे,
तो तमाम अपराधियों को लगता है उत्तर प्रदेश में कि वे ठोकने का लाइसेंस उनको मुख्यमंत्री से मिला है। और यहाँ पर देखिए, और ये देखिए, इससे शर्मनाक क्या बात होगी कि उत्तर प्रदेश की जो घटना अभी आई है बस्ती में, जो एक नाबालिग बच्ची के साथ, दलित बच्ची के साथ बलात्कार हुआ है, उसको मार डाला गया है, उसमें सीधे सीधे जो आरोप आ रहा है वो भारतीय जनता पार्टी के नेता का नाम आ रहा है।
जो कितने बड़े दुर्भाग्य की बात है। हम्म
इस तरह से जो
बिल्कुल, मैं बता दूँ, मैं एक चीज बता दूँ कि पोस्टर सामने आया है और उस पोस्टर में उस व्यक्ति का फोटो है जिस पर यह आरोप लगा है।
जी जी वो हाँ हाँ, लेकिन वो तो अध्याय मतलब सांगठनिक पद पर है।
BJP उससे पल्ला झाड़ रही है, बात अलग है।
मैं ये कह रही हूँ कि ये जो घटनाएँ हो रही हैं, रोज घटना आती है दलित बच्चियों, दलित महिलाओं के साथ उत्पीड़न की, यानी ये सिलसिला सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ का मामला नहीं है अभिसार, जो शुरू में लोगों को लग रहा था ना कि सिर्फ मुसलमानों को निपटा रहे हैं और बहुत अच्छी बात है, हिंदू राष्ट्र बन रहा है।
हम्म हम्म
दरअसल उत्तर प्रदेश इस बात का नमूना है कि अगर नफरत पर और अपराध पर कोई राज्य की स्थापना होती है तो उसकी गिरफ्त में सब आएँगे, कोई बचेगा नहीं।
हम्म जी बिल्कुल। Urmilesh जी, मैंने कार्यक्रम की शुरुआत में कहा था कि जो हो रहा है उत्तर प्रदेश में, इसकी कल्पना फिल्में और वेब सीरीज में नहीं हो सकता है। अब एक बहुत बड़ा रहस्य है, मैं चाहूँगा कि इस रहस्य पर आपकी टिप्पणी चाहूँ।
देखिए, Atiq Ahmed का की हत्या जिन लोगों ने की, उन्होंने टर्किश वेपन्स का इस्तेमाल किया।
या।
वो कट्टों का इस्तेमाल कर सकते नहीं, टर्किश वेपन्स जिनकी कीमत लाखों में है। अब यहाँ पर भी आपसे मेरी बात हो रही थी कि ये जो हत्यारा है इसने भी इंपोर्टेड वेपन्स का इस्तेमाल किया।
विदेशी।
इसका अर्थ यह है कि कुछ अदृश्य ताकतें हैं जो इन्हें स्पॉन्सर कर रही हैं, जो बता रहा है कि राज्य किस ओर बढ़ रहा है।
देखिए, आमतौर पे इस तरह की जो पिस्तौलें हैं, इस तरह के जो वीपन्स हैं, ये निश्चित रूप से बहुत पैसे में आते हैं और ये छोटे मोटे कोई अपराधी इनका इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो जिस तरह से Atiq Ahmed के मामले में दिखाया गया कि वो तीनों नौसिखुआ थे, तीनों अभी हाल ही हाल में रिक्रूट हुए थे अपराध के अपराध जगत में, ऐसा नहीं है।
हम्म।
उनके पीछे ज़रूर कुछ ऐसे लोग थे जो अदृश्य हैं और जो काफ़ी बड़े खिलाड़ी हैं अपराध जगत के, और जिनका हाँ और गरीब थे और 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 जिनका राज्य राज्य की मशीनरी का जिनको पैट्रोनेज है,
और वो बेहद गरीब भी थे, उनकी पृष्ठभूमि बहुत गरीब थी, खाने के लिए नहीं था उनके घर में।
हम्म।
ऐसे कुछ लोग रहे होंगे जिन्होंने उस उन सबों को ये सब मुहैया कराया, होटल में रखवाया, होटल के बाद उनको तैयार कराया, इस तरह से हुआ। तो हमारा ये कहना है कि आज के दौर में अगर इस तरह की हत्याएं हो रही हैं, कभी अस्पताल में हो रही हैं पुलिस की रखवाली में, कभी पुलिस की रखवाली में कोर्ट रूम में हो रही हैं, तो यकीनन ये मामला सिर्फ ये नहीं है कि कुछ अपराधियों को अपराधी मार रहे हैं, ये संरक्षित अपराधी हैं जो अपने राइवल अपराधियों को मार रहे हैं, जिनको स्टेट भी समझ रही है कि इनको मरवाना ठीक है।
हम्म।
लेकिन आप ये याद रखें कि अगर अपराधी राज्य संरक्षित या किसी मशीनरी द्वारा संरक्षित हैं तो वो आगे शरीफों को भी मारेंगे जो राज्य से या जो मशीनरी से असहमत लोग हैं।
हम्म। हम्म।
तो जिस तरह से मुसलमानों के बारे में कहा जाता है कि मुसलमान मारे गए तो हिंदू बड़े खुश हो जाते हैं, लेकिन राहत इंदौरी का वो शेर याद है ना कि जो कहते हैं कि एक घर जले आपका घर जलेगा तो
हम्म। बिल्कुल। लगेगी आग तो आएँगे घर कई जद में, यहाँ पे
तो
कई जद में यस।
सिर्फ हमारा मकान थोड़े है। मैं मैं अपने दर्शकों को एक बात बताना चाहूंगा। मेरे ख्याल से 1980 के दशक में एक फिल्म आई थी अंधा कानून, उसमें अमिताभ बच्चन कोर्ट रूम में जाकर जो है खलनायक को गोली मार देते हैं। आ, मतलब ये देखिए, यहां जो हो रहा है, मीडिया के पास इतनी मिसालें, इतने रूपक हैं इस खबर पर खेलने के लिए।
हाँ जी जी हाँ।
भाषा अक्सर इस शब्द का इस्तेमाल किया जाता है न्यूज रूम में, खेल जाइए, इतना कुछ है खेलने को। मैंने कल एक न्यूज चैनल में देखा Urmilesh जी भाषा, कि एक महिला एंकर कह रही हैं ये कत्ल की कहानी है। देखिए कितने हल्के ढंग से उस खबर को ट्रीट किया जा रहा है, कत्ल की कहानी है।
<laughs> और उसमें इस जो मारा गया है उसका अपराध बताया जा रहा है। देखिए जितने चैनल्स कल चला रहे थे वो बता रहे थे कि जो मारा गया है उसने कितने कितने अपराध किए थे, उसके सारे डिटेल्स थे।
हम्म हम्म
जिन डिटेल्स पे हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं उन पे बहुत कम। इससे भी बड़ी बात अभिसार, जो मुझे डर है, जो इस देश में हो रहा है, जो Manipur जल रहा है, जिसके बारे में वहां पर जो मैतेई संघ के लोग हैं जिन्होंने इंटरव्यू दिया है, वे बता रहे हैं कि गृह युद्ध की तरफ बढ़ रहा है, ऑलमोस्ट गृह युद्ध की स्थिति है।
हम्म हम्म
वो कैमरे पर बोल रहे हैं कि इसमें कुकी का बचना मुश्किल है।
अब आप सोचिए अगर यह स्थिति, वहां तो डबल इंजन की सरकार है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, देश की राजधानी दिल्ली में तमाम लोग जाते हैं गृह मंत्री के घर के सामने प्रदर्शन करती हैं महिलाएं और कहती हैं हमें यह सरकार नहीं चाहिए क्योंकि ये हमें आपस में लड़वा रही है, आप तुरंत प्रेसिडेंट रूल लगाइए।
हम्म।
ये अंजाम है। ये जो हिंसा होती है, जब एक अपराधी को, जो Urmilesh जी कह रहे हैं आप संरक्षण देते हैं, वो अपराधी तमाम तरह के लोगों को। और दिक्कत यहां यह है कि स्टेट ही अपराधी की तरह काम कर रही है, कुछ लोगों को टारगेट, जब मुसलमानों को, जो भारत के नागरिक हैं, आप उन्हें निपटाने की बात करते हैं, जमीन दोज करने की बात करते हैं, तब आप दरअसल सिर्फ मुसलमान नहीं, तमाम लोगों को निशाने पे रखते हैं।
हम्म। बिल्कुल सही बात।
देखिए वही हो रहा है उत्तर प्रदेश में, जो मारे जा रहे हैं अब वो दलित हैं या बाकी Hindu, so called quote unquote Hindu हैं जिनके ऊपर हमले हो रहे हैं,
मैं मैं एक बात बता दूं, उत्तर प्रदेश की तो हम बात कर ही रहे थे, अब भाषा ने Manipur का जिक्र किया। Manipur बहुत शॉकिंग है कि भाई बीएसएफ का एक जवान मारा जाता है, असम राइफल्स के जवानों पर गोलियां चलती हैं, एक मां और बेटे को मॉब जिंदा जला देता है, ये सब हो रहा है। कल्पना कीजिए अगर ये किसी Congress के राज्य में, किसी आम आदमी पार्टी के राज्य में हो रहा होता, किसी विपक्ष के राज्य में होता तो क्या क्या नहीं कहता मीडिया।
और
मगर मीडिया क्या कर रहा है आप जानते हैं Urmilesh जी? मीडिया डिबेट कर रहा है गेमिंग जिहाद पर, मीडिया डिबेट कर रहा है औरंगजेब पर। यहां पर देखिए जो हो रहा है Manipur में अप्रत्याशित है।
मुझे तो अभिषेक अभिसार ये भी लगता है कि Manipur से ध्यान हटाने के लिए Maharashtra में ये शिगुफा छोड़ा गया है।
हम्म।
ये वहाँ पर जानबूझ करके एक योजनाबद्ध ढंग से, और शरद पवार और सुप्रिया की बातों को देख कर की उन्होंने कल ब्रीफिंग की सुप्रिया सुले ने, उनकी बात से भी लगता है कि ये एक ऑर्गेनाइज ढंग से सोची समझी योजना के तहत ये सारा कुछ किया जा रहा है।
वैसे वैसे मैं यहां पर आपको रोक रहा हूं, मैं आपको बता दूं, ये जो बात कही है सोची समझी, तो हमें यह नहीं भूलना चाहिए जब कर्नाटक के चुनाव शुरू होने वाले थे तब टी राजा सिंह Maharashtra में घूम घूम कर भड़काऊ बयान दिया करते थे।
यस यस
आपको याद होगा सुप्रीम कोर्ट को टिप्पणी करनी पड़ी थी, जस्टिस जोसेफ, जस्टिस नागरत्ना को बोलना पड़ा था यह गलत है, और हम अब उसके परिणाम Maharashtra में देख रहे हैं।
और टी राजा सिंह जो सस्पेंडेड हैं उनको कंडीशनल बेल मिली हुई है हाई कोर्ट से, इसके बावजूद वो बोल रहे हैं। अभी उन्होंने तेलंगाना पर भी बोला है दो दिन पहले,
हम्म।
और उनकी बेल खारिज नहीं होती है, बाकी लोगों को बेल नहीं मिलती है यहाँ पर इस देश में।
हाँ, उनकी बेल खारिज नहीं होती है। और इससे भी ज़्यादा खतरनाक बात यह है अभिसार कि Manipur अभी गृह मंत्री गए, गृह मंत्री ने वहां पर ऐलान किया, बड़े संतुष्ट होकर आए कि सब कुछ ठीक हो गया, और उनके आने के तत्काल बाद वहां फिर इतना भयानक स्थिति, इतनी भयानक स्थिति शुरू हो गई। दूसरा कोई भी राज्य होता, अपोजिशन रूल्ड स्टेट होता, फौरन सरकार हटा दी जाती, वहां पर राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया जाता, लेकिन उनको जारी
नहीं, मगर सबसे बड़ी बात, सबसे
देखिए मेरा
रखे जा रहा है।
बड़ी बात नहीं, सबसे बड़ी बात भाषा, कि देश के गृह मंत्री पर कभी सवाल क्यों नहीं?
कि आपने क्या किया?
हमने इतनी मिसालें देखी हैं दिल्ली दंगे से लेके कश्मीर,
कौन सवाल उठाएगा? सवाल कौन उठाएगा?
हम्म।
ये वहां सबसे पहली बात तो अमित शाह वहां पहुंचते ही नहीं है, कर्नाटक के चुनाव में बिजी रहते हैं।
पूरा चुनाव हो जाता है, हार जाते हैं, उसके बाद जाते हैं।
अगला अगला पड़ाव होता है पश्चिम बंगाल, अब जाते हैं और उसके बावजूद हालात कंट्रोल में नहीं हो रहे हैं। अमित शाह पे सवाल क्यों नहीं?
देखिए, और मुझे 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 एक चीज लगती
लेकिन लेकिन एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड
हाँ
है, एक चीज मैं खाली कहूं
अभी सर एक सेकंड।
हाँ हाँ हाँ
देखिए ऐसा है जो आप पूछ रहे हैं ना कि सवाल नहीं उठ रहा है। देखिए सवाल उठाने वाले लोग हर दिशा में हैं, लेकिन उनकी बात जनता तक पहुंच नहीं रही है, क्योंकि पूरा का पूरा मीडिया जो है वो स्टेट का बिल्कुल एक टूल किट बन गया है, उसका इंस्ट्रूमेंट बन गया है।
बिल्कुल। हम्म
ऐसे में अपोजिशन की कोई आवाज़, असहमत लोगों की आवाज़, यहां तक कि मैती लोगों की भी आवाज़, कुकी लोगों की भी आवाज़, किसी की आवाज़ ठीक से नहीं पहुंच रही है। कल उन्होंने जुलूस निकाला लड़कियों और वहां की औरतों ने,
हम्म और वो भी अमित
जी,
अमित
शाह के घर के
घर सामने।
शाह के घर पे, घर पे
सामने।
देखिए, मुझे ये लगता है Urmilesh जी,
कुछ एक चैनल ने दिखा दिया, लेकिन उस पर
हाँ
लेकिन हाँ,
कोई बहस शाम को नहीं हुई,
बिल्कुल नहीं।
लेकिन Urmilesh जी देखिए कि इससे एक चीज और जो साबित हो रही है, उत्तर प्रदेश और Manipur को हम जोड़ रहे हैं, उत्तर प्रदेश
कोई नहीं हुई।
हाँ हाँ हाँ।
इधर और वो उत्तर पूर्व में Manipur. आप देखिए दोनों जगह बात बिल्कुल साफ है कि जो नफरत की राजनीति है, जब आप खेती करते हैं नफरत की, आपने जिस तरह से मैती और कुकी के बीच संघर्ष करवाया, जिस तरह से वहां पर मैतेई को असुरक्षित, मैतेई मेजॉरिटी में है अभिसार, वहां पर अस्सी फीसदी के करीब मैतेई और पूरा जो घाटी में है उनका पॉपुलेशन है, लेकिन आपने उनको ये महसूस कराया कि आप जो है आपके ऊपर कुकी और बाकी आदिवासी कब्जा कर लेंगे और दूसरे ढंग का माहौल जो 22-25 साल से शांत चल रहा था, आपकी नफरत की खेती में ये हाल हुआ।
ठीक है
वही जंगल राज, वही कानून व्यवस्था खत्म हो रही है उत्तर प्रदेश, और नेक्स्ट नंबर है Maharashtra का।
ठीक है। बिल्कुल आपने Maharashtra कहा, क्योंकि हमें नहीं भूलना चाहिए जब उद्धव ठाकरे की सरकार थी तब हम इस तरह के टकराव नहीं देख रहे थे। यहां पर राज्य के अपने नेता, भाजपा के अपने नेता गली गली घूमकर भड़काऊ बयान दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट परेशान है और ये Maharashtra जैसे राज्य में हो रहा है जो देश की आर्थिक नब्ज मानी जाती है, तो ये अपने आप में बहुत चिंतित करने वाला है। और अब हम रुख करते हैं अपने दूसरे विषय का, और वो है पहलवान बेटियों का संघर्ष। क्या पहलवान बेटियों के सामने सरकार झुक गई है? क्योंकि सरकार ने कहा है कि 15 जून तक जो है पुलिस इस पर नहीं जांच देगी। अब देखिए, ये जो बात Anurag Thakur ने कही है, इसी में ढेरों सवाल हैं। एक मंत्री एक ऐसे फैसला कर सकता है कि पुलिस जो है वो जांच कब तक पूरी करेगी। इससे पता चलता है कि पुलिस किस तरह से भाजपा के कंट्रोल में है। तो ऐसे में क्या पहलवानों ने झुका दिया सरकार को, या पर्दे के पीछे कुछ और कहानी है? Urmilesh जी, क्या है इस खबर का पंच?
अभिसार, मैं उल्टा सोच रहा हूं, मुझे लगता है कि सरकार ने मैनेज कर लिया।
झुकाया नहीं खिलाड़ियों ने, पहलवानों ने झुकाया नहीं, झुका सकते थे, झुका सकती थीं, क्योंकि उनको जनता का ज़बरदस्त समर्थन था और पूरे देश से समर्थन मिल रहा था। हम लोग सोशल मीडिया पर देख रहे थे, अखबारों में देख रहे थे, व्यापक समर्थन उनको मिलता नजर आ रहा था। लेकिन कुछ जरूर ऐसा हुआ है जिससे कि खिलाड़ियों का आंदोलन, उनका जो मैसिव सपोर्ट था, उसके बावजूद मैनेज हुआ है।
भाषा, क्या है इस खबर का पंच?
ये जो कुछ घटित हो रहा है महिला पहलवानों के साथ, उस पूरे आंदोलन के साथ, जो सौ फीसदी कानूनी और जायज है, वह शर्मनाक है। और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसकी थूथू हो रही है मोदी सरकार की, जिस तरह से वे हैंडल कर रहे हैं। और इसमें एक बात जो बहुत ध्यान देने की है कि जो डील हो रही है वो पर्दे के पीछे नहीं, पर्दे के बाहर है। सामने सामने दिखाई दे रहा है अमित शाह का मिलना, Anurag Thakur का यह बयान देना, और उसके बाद जो नाबालिग बच्ची है उसके परिवार पर भीषण दबाव डालकर यह कहना कि वह नाबालिग नहीं है या वह बयान वापस लेती है, यानी बृजभूषण मोदी सरकार पर भारी पड़ रहे हैं। अभिसार, अभिसार क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यहां पर यह है भाषा कि खिलाड़ियों को सतर्क रहना पड़ेगा, सरकार पर विश्वास नहीं किया जा सकता क्योंकि बृजभूषण प्रधानमंत्री Narendra Modi की राजनीतिक मजबूरी हैं। इसके अलावा BJP जो है वो एक भूल भुलैया है, एक अंधकारमय कुआं है, कुछ भी इसमें जाएगा वापस किस स्वरूप में आएगा हम नहीं जानते, इसलिए खिलाड़ी सतर्क रहें। सबसे अजीबोगरीब बात कि यहां पर जो व्यक्ति अनाउंस करता है वो Anurag Thakur, जो इस पूरे मामले में सबसे ज्यादा डिस्क्रेडिटेड है। याद कीजिए, विनेश फोगाट प्रधानमंत्री के पास जाती हैं, शिकायत करती हैं।
बिल्कुल।
बाय the way वो एफआईआर का हिस्सा है कि मैंने प्रधानमंत्री से शिकायत, शिकायत की थी और पीएम ने कुछ नहीं किया। कितनी बड़ी खबर, कोई और पीएम होता तो बवाल हो जाता या 2014 से पहले होता। मैं ये कह रहा हूं Anurag Thakur जिसकी विश्वसनीयता शून्य है, क्योंकि जैसे ही विनेश फोगाट अनुराग के पास पहुंची थी बात सीधे बृजभूषण को लीक हो गई थी। अब वो आदमी सूत्रधार बना हुआ है, इससे पता चलता है नियत क्या है।
नहीं नहीं, और मुझे मुझे अभिसार इसमें जो सबसे परेशानी वाली बात है कि इसमें सूत्रधार की गुंजाइश कहाँ है। ये एक कानून का मामला है, यौन शोषण यौन उत्पीड़न का मामला है, जिसमें इतने साहस के साथ तमाम महिला पहलवानों ने अपने बयान दर्ज कराए हैं। उसके बाद भी पॉक्सो जैसा एक्ट है पूरा, लेकिन आप देखिए कि जो पूरा माहौल बन रहा है और पूरी अंतर्राष्ट्रीय बॉडीज, बहुत ध्यान देने की बात है कि सारी अंतर्राष्ट्रीय खेल बॉडीज, खेल की जो संस्थाएं हैं वो इन महिला पहलवानों के पक्ष में हैं।
हम्म
जो स्पोर्ट्स और राइट अलायंस का पूरा बयान आया है वो मोदी सरकार को परेशानी में डाल सकता है। इसलिए मैनेज हो रहा है क्योंकि एक व्यक्ति, सिर्फ एक सांसद बृजभूषण शरण सिंह को नकेल नहीं कर सकते उनकी गिरफ्तारी का। मतलब आप देखिए पूरा प्रोसेस दे रहे हैं कि पंद्रह तक बैठिए ताकि आंदोलन पूरा डिस्क्रेडिट हो जाए।
हम्म
यहां पे कोशिश ये है कि अब इन बेटियों के पक्ष में इस तरह का माहौल ना बने और उन्हें मजबूरी में थोड़ा बहुत समझौता करना पड़े, डील करनी पड़े।
Urmilesh जी, आप देखिए, सोच देखिए, प्रक्रिया को घसीटते रहो, खींचते रहो, खींचते रहो, नतीजा ये कि नाबालिग जो है वो जो एक नहीं दो बार, और एक बार मजिस्ट्रेट के सामने उसने बयान दिया था। इंडियन एक्सप्रेस की खबर आती है कि उन्होंने बयान वापस ले लिया था। अभी आते आते मैं उनके पिता का बयान पढ़ रहा था कि वो पिता ये कह रहे थे कि मुझे इस बात का डर है तो मुझे अपने परिवार को भी बचा के रखना है। लड़की डिप्रेशन में जा रही है। मगर आप जानते हैं सबसे खतरनाक बात क्या है? हरियाणा जैसे राज्यों में जहां आप जानते हैं पुरुष और महिला का रेशियो कितना इंबैलेंस है, खेल एकमात्र ऐसी जगह थी जहां लोग अपनी बच्चियों को भेजते थे।
जी हाँ जी हाँ। भेजते थे।
अब ऐसा माहौल होगा जहां उन्हें इंसाफ नहीं मिलेगा। सोचिए, हम एक पूरी पीढ़ी को बर्बाद कर रहे हैं।
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये नारा है।
वो तो चलिए एक बहुत व्यापक नारा हो गया, मगर खेल को लेकर
लेकिन लेकिन
और इस बार आई नहीं, इस बार आई नहीं, इस बार महिलाएं
भविष्य बर्बाद कर रहे हैं।
लेकिन देखिए
आई नहीं
हाँ।
देखिए जो ये पूरा जो पूरा ये मामला है, इसमें जो हमारी जानकारी है कि उस लड़की के परिवार पर ज़बरदस्त दबाव पिछले पंद्रह दिन से डाला जा रहा था।
प्रैक्टिस के लिए, देखिए ना।
ऐसा नहीं है कि ये जो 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 जंतर मंतर का मामला जिस दिन डिसरप्ट किया गया उसी दिन से शुरू हुआ, पंद्रह बीस दिन से डाला जा रहा था और अल्टीमेटली सरकार ने वो अचीव किया है, जो मेरी जानकारी है।
हम्म। हम्म।
अब इस पर ऑफ द रिकॉर्ड बहुत सारी चीज़ें कही जा रही हैं, कुछ लोग ऑन द रिकॉर्ड भी कह रहे हैं। तो पॉक्सो एक्ट से बचाने का जो अभियान था वो लगभग कामयाब हो गया है। अब ये अलग बात है कि अगर कोई पलट जाए कोर्ट में तो फिर बाजी पलट जाएगी, इसमें कोई दो राय नहीं, क्योंकि कानून के मुताबिक अगर लड़की या उसकी तरफ से वकील अपनी बात रखते हैं और वो कोर्ट उसको एक्सेप्ट करता है तो फिर से बाजी पलट जाएगी। असल में पूरी कहानी बृजभूषण सिंह को गिरफ्तारी से बचाने की है और वो बच गए, इसमें कोई दो राय नहीं। अब तो कोई दो राय नहीं है। जिन तीन मुद्दों पर सहमति बन रही है वो क्या है? तीन मुद्दों पर सहमति है कि बृजभूषण सिंह, उनका परिवार, उनके रिश्तेदार, उनके एसोसिएट्स, कोई भी कुश्ती संघ का कोई चुनाव नहीं लड़ेगा इस बार, जो अभी होने वाला है चुनाव कुछ ही दिन के अंदर।
हम्म। बिल्कुल, हाँ। हम्म हम्म।
दूसरा यह है कि इन आ, आ, महिला पहलवानों पर या उनके साथ के पुरुष पहलवान जो साथी हैं उन पर जो भी केसेस अभी हाल में एफआईआर दर्ज कराए गए थे वो सारे के सारे वापस कर दिए जाएंगे। और तीसरा जो उनका पहलू है वो है कि इनके जो इनके इनके जो लोग हैं, आई मीन इन्वॉल्व पूरे के पूरे, इनको रिप्रेजेंटेशन मिलेगा नए पदाधिकारियों के बारे में रिकमेंड करने को, यानी ये जिनको चाहेंगे उनको बनाया जाएगा।
हम्म हम्म, ठीक है।
अब मेरा ये कहना है कि ये ठीक है कि आपको कुछ अचीव हो जाएगा, लेकिन ये जो गुडविल आपकी थी इंटरनेशनल लेवल पर, जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो अपने देश के अंदर जो इतना बड़ा समर्थन था तो एक अत्याचारी के खिलाफ आपका अभियान था जिसको आप स्वयं अत्याचारी कह रहे थे तो आपने उस पर कंप्रोमाइज कर लिया।
हम्म हम्म
और इसमें सरकार के लिए मजबूरी ये थी कि प्रधानमंत्री 14 तारीख से अमेरिका की यात्रा पर जा रहे हैं, सवालात वहां भी उठने वाले थे, तो इसके पहले इसीलिए 15 तारीख रखी गई है, 15 से पहले हो जाएगा ये मामला, आप देख लीजिएगा।
हम्म हम्म। आप जानते हैं पंद्रह की सबसे शॉकिंग बात यह है भाषा, जिससे पता चलता है कि दिल्ली पुलिस किस कदर नतमस्तक है। Anurag Thakur ये कहते हैं पंद्रह जून तक जांच पूरी हो जाएगी। अरे भाई आप होते कौन है ये कहने वाले? दिल्ली पुलिस अपने हिसाब से जांच करनी चाहिए। एक मंत्री ये कह रहा है कि मैं पंद्रह जून तक चार्जशीट दायर हो जाएगी। आप होते कौन हैं जिससे पता चलता है ये पूरी प्रक्रिया कितनी बड़ी
सरकारी
मतलब
छलावा है।
सरकारी पूरा सरकारी है।
पूरा छलावा है और पूरा का पूरा जो ड्रामा चल रहा है वो जो Urmilesh जी कह रहे हैं उसमें जो पहली चीज अचीवमेंट की बता रहे हैं Urmilesh जी, वह अचीवमेंट नहीं है, वो अंतर्राष्ट्रीय जो ओलंपिक संघ है और अंतर्राष्ट्रीय कुश्ती संघ है उसकी स्टैंडिंग गाइडलाइंस हैं, स्टैंडिंग गाइडलाइंस
हम्म
नहीं, अचीवमेंट नहीं मैं कह रहा हूं, अचीवमेंट वो डील डील के मुद्दे,
दोनों ने हाँ नहीं नहीं मैं जो डील डील नहीं ये तो ये बृजभूषण को तो रख ही नहीं सकते, अगर वो रखेंगे, हाँ नहीं अगर वो रखेंगे तो ओलंपिक संघ ने और जो कुश्ती संघ, अंतर्राष्ट्रीय कुश्ती संघ ने स्पष्ट रूप से लिखा है कि इस तरह के किसी भी एक्यूज्ड को आप कहीं से भी संरक्षण नहीं दे सकते।
डील के मुद्दे, डील के मुद्दे,
तो वो मामला तो दूसरा है, लेकिन मुझे जो दुख इस बात का है सबसे ज्यादा अभिसार कि यह जो पूरी घटना थी, तमाम महिलाओं का सामने आना और यह बताना कि यह शख्स यौन उत्पीड़न कर रहा है, यह मुझे बिस्तर में घसीट के ले जा रहा है, मुझे मेरी मंजूरी के बिना छू रहा है, बहुत बड़ी चीज है।
हम्म हम्म
किसी भी महिला का पब्लिक डोमेन में आके अपनी पूरी जिंदगी दांव पे लगाना है, अपना पूरा करियर दांव पे लगाना है, और उसमें उसमें इन लोगों ने इतना बड़ा खेल किया।
बिल्कुल। अरे भाषा भाषा कई लड़कियां कई हाँ।
मुझे लगता है भारत का नाम जो बदनाम किया है और महिलाओं को पूरा पीछे ढकेल दिया है कि जब ओलंपिक वाली महिलाओं के साथ ये हो सकता है, तुम क्या हो, तुम्हारा तो हम बलात्कार करके यूपी में जैसे फेंकते हैं वैसे फेंक देंगे।
आप जानते हैं Urmilesh जी, आप जानते हैं क्या है ये, आपने हमारे खेल को, खासकर महिलाओं से रिलेटेड खेल को शायद एक दो पीढ़ी पीछे कर दिया है। इस सरकार ने, इस पॉलिटिकल पार्टी ने उसे पीछे कर दिया है।
बिल्कुल।
और सबसे शॉकिंग बात, अंतर्राष्ट्रीय तौर पर जो भारत की बदनामी हो रही है, क्योंकि ये आम बात नहीं है। इंडियन ओलंपिक आईओसी जो है वो हमारे खिलाफ बोलता है, वर्ल्ड रेसलिंग फेडरेशन हमारे खिलाफ बोलता है, मतलब और कितना आईना दिखाना पड़ेगा और मीडिया कब तक खामोश
आयुष और उस और उस
और अभी सर मैं खाली आपको दो
रहेगा इस पर?
पर ये
चीजें बताऊं, दो चीजें बस, कि अभी जो महिलाएं और जो लड़कियां प्रैक्टिस कर रही हैं उनके चार परिवारों से मैंने बातचीत की, चार परिवारों से, चारों कह रहे हैं कि हमारे पास हिम्मत नहीं है, क्योंकि अगर ये कुश्ती खेलने जाएंगी तो लोग सवाल उठाएंगे कि किस तरह का यौन शोषण होता है और क्या आप अपनी लड़कियों को इस जगह इतने रिस्क में डालेंगे।
हाँ हाँ हम्म ठीक है, हम्म
कुछ भी हो नहीं सकता भाजपा
ठीक है Urmilesh जी, हाँ
और देखिए एक और बड़ी अहम बात है कि ये ऐसे दौर में घटना घट रही है और पूरी दुनिया में इसकी इसको लेकर भारत की बदनामी हो रही है, जब भारत एक क्लेमेंट है ओलंपिक के खेलों के आयोजन का,
सरकार में।
हम्म
और हाल में जो खेल मंत्री हैं, जिनके बारे में बहुत सारी बातें इस देश में विदेश में सब लोग जानते हैं, उन्होंने एक बयान दिया था कि ओलंपिक जो हम जो ओलंपिक का जो प्रतियोगिता है अगली बार या भविष्य में जब कभी भारत में होगी तो हम ये करेंगे वो करेंगे। मैं समझता हूँ कि भारत का ओलंपिक क्लेम जो है डैमेज होगा इससे, और ये देश की बहुत बड़ी बदनामी होगी।
देश की बदनामी कह रहे हैं आप। इससे पहले कि मैं तीसरे मुद्दे का रुख करूं, मैं आपको बता दूं, भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ एक चीज की परवाह है। उसे लगता है कि पहलवान पहलवान बेटियों के संघर्ष को उन्होंने कुंद कर दिया है, बिखर गया है वो, तो जाहिर सी बात है राजनीतिक तौर पर इसका उन्हें नुकसान नहीं होगा, नंबर एक। नंबर दो, बृजभूषण बदस्तूर बने रहेंगे भाजपा के अंदर, तो वो दो तीन लोकसभा सीटों में भी इन्हें ऐसा लगता है कि नुकसान नहीं होगा, मगर इसका जवाब देश की जनता को देना है कि आप इस चीज को कब तक बर्दाश्त करेंगे। खैर, अब हम रुख करेंगे अपने तीसरे मुद्दे का। Balasore में एक बड़ा ट्रेन हादसा होता है, 280 के करीब लोग मारे जाते हैं, मगर उसके बाद ढेरों सवाल उठते हैं हमारी सिग्नलिंग व्यवस्था को लेकर, इंटरलॉकिंग व्यवस्था को लेकर, कवच को लेकर, एक रेल अधिकारी ने जो चेतावनी दी थी 9 फरवरी को लेकर, इन तमाम मुद्दों पर बहस करने के बजाय रेल मंत्री आंसू बहाते हैं, प्रधानमंत्री Narendra Modi के अंदाज में भारत माता की जय करते हैं, क्योंकि जब भारत माता की जय हो जाती है ना तो उसके सामने सब कुछ कुंद पड़ जाता है, सब कुछ गायब हो जाता है। और प्रधानमंत्री जब पहुंचते हैं तो देखिए किस तरह से मीडिया उसकी तारीफ करता है। क्या है इस मुद्दे का पंच, भाषा बताएं।
अभिसार, दुर्घटना के तुरंत बाद जिस तरह से रेल टूल किट जारी होता है और बहुत सुनियोजित ढंग से पूरे मामले में इससे जिम्मेदारी से बचाने के लिए रेल मंत्री को और प्रधानमंत्री को बचाने के लिए खेल शुरू हो जाता है, वो बहुत शर्मनाक और चिंतनीय है, क्योंकि इसमें हिंदू मुसलमान करने की कोशिश होती है और साथ ही साथ जिनकी जिम्मेदारी है रेल मंत्री को, उनको बचाने के लिए लगातार हमारे मीडिया के लोग उन्हें बेस्ट रेल मंत्री स्टैब्लिश करने लगते हैं, ट्वीट करने लगते हैं। ये दरअसल मारे गए लोगों के साथ नाइंसाफी का दौर है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच ये है भाषा कि देखिए, अब गए वो जमाने जब इस देश को लोकतंत्र कहा जाता था। ये देश अब एक साम्राज्य हो गया है, एक ऐसा साम्राज्य जिनके एक महाराजा हैं और महाराजा की कभी कोई गलती नहीं होती, महाराजा से कभी कोई सवाल नहीं किया जाता। कितने दुर्भाग्य की बात है कि जब रेल मंत्री वहां पहुंचते हैं तो हमारा मीडिया ये कह रहा होता है कि हमारे जो रेल मंत्री हैं वो एमबीए किए हुए हैं, IT से पढ़े हुए हैं, यूपीएससी में फलाना रैंक आया, इसलिए उनकी कोई गलती नहीं हो सकती है। कितना बड़ा दुर्भाग्य है। Urmilesh जी, क्या है इस मुद्दे का पंच?
देखिए, असल में ये जो Balasore की दुर्घटना है, ये 1999 के बाद भारत में इतनी बड़ी दुर्घटना पहली बार हुई, लेकिन इसको लेकर जिस तरह से मीडिया ने, आपने मीडिया का जिक्र किया इसलिए मुझे भी याद आ रहा है कि मीडिया ने जिस तरह पेश किया, पूरी प्रस्तुति की समाचार की, वो बेहद भयावह है। जिस तरह से सत्तारूढ़ दल के लोग, कार्यकर्ता जो उनके हैं, हिंदुत्ववादी कार्यकर्ता, जिस तरह नारे लगाए इस पार्ट पर, मीडिया वही काम कर रहा था अपने स्टूडियो में, वो भी नारे ही लगा रहा था। और सबसे दुखद बात यह है कि इस पर सवाल ही नहीं उठाया गया कि जो इलेक्ट्रॉनिक इंटरलॉकिंग सिस्टम है उसकी क्या समस्या है। ये नहीं बताया गया कि जो 2012 के आसपास जो सुरक्षा की व्यवस्था नई लागू लागू की गई ला, लाई गई थी, उसको पूरे देश में फैलाना था, लेकिन मौजूदा सरकार 2014 से लेकर के और 2023 के बीच में 2% केवल कर पाई है, जिसकी वजह से ऐसी दुर्घटनाएं अपने देश में हो रही हैं।
भाषा, जब बिहार में वो पुल गिरता है और उसकी भर्त्सना भी की जानी चाहिए कि करोड़ों रुपए उस पुल में लग चुके हैं, आप बार बार गिर रहा है वो, उसकी आलोचना भी की जानी चाहिए। तो मैं नहीं भूला हूं, मीडिया ने चलाया था सुशासन बाबू, ये आपका सुशासन है, मगर बताइए साहब, एक सवाल नहीं, 280 लोग मारे गए हैं जहां पर, एक सवाल नहीं, और सवाल है आपके सामने। सीएजी ने कहा रेलवे सुरक्षा पर खर्च कम हुआ, कवच सिस्टम 19 जोन में सिर्फ एक जोन में मौजूद है। सबसे बड़ी बात, हरिशंकर वर्मा नाम के एक रेलवे अधिकारी ने 9 फरवरी को अपने एक लेटर में कहा था कि एक दुर्घटना होते होते बची, इस पर अगर काम नहीं किया गया एक बड़ी दुर्घटना हो सकती थी।
बड़ी दुर्घटना हो सकती है।
अभी कुछ ही महीनों पहले की बात है।
जी,
बताइए साहब, ये आपके पास पॉइंट्स थे डिबेट के, ये मुद्दे ही नहीं उठाए इस, इस नाकारा, इस कायर मीडिया ने।
क्योंकि देखिए दरअसल उनकी चिंता ये नहीं है कि बाकी जो भारतीय नागरिक यात्रा कर रहे हैं, दरअसल ये नाइंसाफी भारतीय यात्रियों पर है जो पूरे भरोसे के साथ ट्रेन में सफर करते हैं, जो डर का माहौल होना चाहिए था, जो अकाउंटेबिलिटी, क्योंकि हमारा आपका काम है सत्ता से सवाल पूछ के उसे जवाबदेह बनाना। जवाबदेह कौन बनाएगा? कैग रिपोर्ट है। कैग रिपोर्ट क्या कहती है?
हम्म
पिछले चार सालों में 1100 से अधिक इस तरह के डिरेलमेंट की इंसिडेंट हुए हैं। 514 ऐसी घटनाएं हुई हैं जिनकी जांच ठंडे बस्ते में बैठी हुई है।
हम्म
इंटरलॉकिंग सिस्टम के बारे में बात करते हैं, वो ये बात करते हैं कि आपके पास स्टाफ नहीं है। सतहत्तर हजार, सेवेंटी सेवन थाउजेंड सिर्फ सिग्नल और ट्रैफिक में लोग नहीं हैं, पद खाली पड़े हुए हैं।
हम्म
ये क्या आप कर रहे हैं? और लगातार वहीं दूसरी तरफ अभिसार जो दिखाई दे रहा है देश में और दुनिया में जिसका डंका पीटने की कोशिश है कि हम वंदे भारत एक्सप्रेस चलाएंगे, हरी झंडी दिखाएंगे।
हम्म
19 चला दी आपने ट्रेन की पट्टी पटरियों का क्या मोदी जी, उसी ट्रेन उसी पटरी पे चलनी है जिसमें आप कुछ भी खर्च नहीं कर रहे। ये आपकी रिपोर्ट है जो संसद में आपने 2022 दिसंबर में दी।
हम्म।
और और
यानी आप सुरक्षा से पूरी तरह से कॉम्प्रोमाइज्ड हैं और आपने ट्रेन को एक प्राइवेट एंटरप्रेन्योर की तरह, निजीकरण की तरफ बढ़ा रहे हैं और अपने पीआर के लिए कि हम जहां जाएंगे 19 ट्रेनों में 19 ट्रेनों को हरी झंडी मोदी जी ने दिखाई, लेकिन जवाबदेही उनकी नहीं।
हाँ। Urmilesh जी, एक तरफ तो ये सवाल उठाए नहीं गए जिसका जिक्र यहां भाषा ने किया। आप जानते हैं समानांतर तौर पर जो सबसे शर्मनाक बात हुई थी कि उस घटना को 12 घंटे भी नहीं गुजरे थे और एक पूरा प्रचार तंत्र आ गया कि देखो जहां दुर्घटना हुई है वहां पे पास में एक मस्जिद है, <laughs> जबकि वो मस्जिद नहीं, वो इस्कॉन का टेम्पल था।
एग्जैक्टली
समानांतर तौर पर लाखों की तादाद में सोशल मीडिया पर फेक न्यूज फैलने लगी कि देखो एक बच्चा पत्थर रख रहा है, एक ये हो रहा है। आ, सबसे शॉकिंग बात, स्टेशन मास्टर के बारे में कहा गया, जो वहां का स्टेशन मास्टर था उसका नाम बशीर था, जबकि वो एस बी मोहांटी थे,
अरे स्टेशन मास्टर को
मोहंती।
वो बशीर भाग गया। मतलब देखिए किस तरह की घटिया नीची सोच है। इस देश को आप क्या बनाने चाह रहे हो कि इस वक्त भी, इस वक्त भी आप लोगों को बांटने की कोशिश कर रहे हो।
देखिए, और आश्चर्यजनक यह है कि सोशल मीडिया पर, खासकर Twitter पर, ये ब्लू टिक जिनके पास होता है उन लोगों ने दुष्प्रचारित किया इसको।
हम्म। नहीं, ये तो इलॉन मस्क की मेहरबानी है,
आप तो खरीद
हाँ, और और
आजकल हर किसी, हर
सकते हैं, आप
आपको बताएं, और आपको ये बताएं कि अगर ऑल्ट न्यूज़ नहीं होता तो किसी भी मीडिया प्लेटफॉर्म पे ये बात नहीं सामने आती, और टेलीविज़न ने इसको अभी भी नहीं आ रही,
किसी को ब्लू, ब्लू टिक मिल गया है। हम्म, अब भी नहीं आ रही सर, अब भी नहीं आ रही है।
कोई नहीं बोल रहा।
टेलीविज़न नहीं ला रहा, लेकिन कम से कम जो यूट्यूब चैनल्स हैं, जो वेबसाइट्स हैं, वो ऑल्ट न्यूज़ से ये खबर लेकर के उन्होंने इसको प्रचारित किया है या इस पर बातें की हैं।
हाँ बिल्कुल।
जिस तरह का मैं स्वयं देख रहा था Twitter पर, मुझे नहीं मालूम था, लेकिन ऑल्ट न्यूज़ की वेबसाइट में पहली बार जब देखा तो मैं दंग रह गया। जितने लोग इस तरह की बात लिखने वाले लोग हैं उनमें दो चीज़ें कॉमन हैं। एक तो सबके पास ब्लू टिक है और दूसरा सभी लोग उत्तर प्रदेश बिहार के हैं, उनके सर नेम से भी पता चलता है, उनके सर नेम से, उनके नाम के नाम जिस तरह से उनका है उस नाम से भी वो उड़ीसा के नहीं है वो लोग।
हम्म हम्म हाँ, और, और सभी को एक और चीज, एक, एक और चीज, सभी को नहीं, सभी को आशीर्वाद मिला हुआ है किसी ना किसी बड़े भारतीय जनता पार्टी के नेता द्वारा जो उन्हें फॉलो कर रहे हैं।
तो मैं, मेरा ये कहना है कि उड़ीसा के तुम नहीं हो भाई, तुम जानते नहीं हो कि स्टेशन मास्टर वहां कौन है, कैसे तुमको पता चल गया कि कोई मिस्टर शरीफ हैं या शाहिद हैं या जो भी हैं।
हम्म
वहां पर मोहंती, मिस्टर मोहंती स्टेशन मास्टर हैं, वो जांच में कोऑर्डिनेट कर रहे हैं, कोऑपरेट कर रहे हैं, और आप कह रहे हैं कि ये भाग गया।
बिल्कुल, हाँ हाँ।
कमाल की बात है। और दूसरी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगती है कि आज जो अपने देश की सरकार है वो इसको एहसास इस बात का है या नहीं है, ये कहते हैं कि आम आदमी की बात है, आम आदमी हमको वोट देता है। इस देश में आज भी जो आम आदमी है वो ट्रेन में चलता है।
हम्म
कोरोना दौर में कितनी तबाही उसकी हुई यात्राओं की, वो जा नहीं पाता था, मिल नहीं पाता था लोगों से। आज की स्थिति यह है कि सिर्फ और सिर्फ दो चीज़ों पर ध्यान है पूरे के पूरे रेलवे मिनिस्ट्री का। पहला है आंशिक रूप से इसका निजीकरण करना फिलहाल और कारपोरेटाइजेशन करना, और दूसरा है जो लग्जरी ट्रेन्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा चलाना, ताकि इतिहास में जैसे इतिहास में दर्ज कराने का एक तरीका है कि नई
हम्म
हम्म, हम्म, हम्म,
पार्लियामेंट बना दो, तो उसी तरह से लग्जरी ट्रेन शताब्दियों को खत्म करना है, शताब्दियों को कमजोर करना है, उनका सुदृढ़ीकरण नहीं करना है, उनका विस्तारीकरण नहीं करना है, लेकिन वंदे भारत ट्रेन चला देनी है। तो ये पूरा का पूरा, एक सेकेंड,
ठीक है ठीक
लेकिन देखिए, हाँ
एक सेकेंड, पूरा का पूरा जो सिस्टम रेलवे का है वो दरअसल कोलैप्स कर रहा है।
है, हाँ।
आम आदमी जिन ट्रेनों में जाता है उनके लिए कोई प्रबंध नहीं है।
और, और आप जानते हैं भाषा समानांतर तौर पर क्या हो रहा था कि ये सब तो चल ही रहा था और ये सवाल नहीं उठाए जाएँगे जिसका जिक्र Urmilesh जी ने यहाँ पे किया, मगर आपको याद होगा वो मेरे ख्याल से बहुत ही, अगर ये दुर्घटना नहीं होती तो वो बहुत कॉमेडी वाला लम्हा होता।
जी,
आपको याद होगा प्रधानमंत्री Narendra Modi जब वहां थे तो वो जो महिला एंकर थी एक न्यूज चैनल की, वो हाफ हाफ का बोल रही थी गर्मी है, मोदी जी वहां पर है, गर्मी है, गर्मी है।
और मोदी जी फोन पे बात कर रहे हैं, तीन बार फोन पे बात किया, किससे बात कर रहे हैं?
बिल्कुल। और वो किससे बात कर रहे हैं फोन पर?
नहीं, मेरा दूसरा कहना है कि देखिए, हम जिस साजिश की बात कर रहे हैं, जिस दुष्प्रचार की बात अभी Urmilesh जी ने की, हम सबने की, हम उसे मान रहे हैं कि वो फर्जी खबरें हैं, लेकिन आप देखिए सीबीआई तक पहुंचने के लिए जो आधार बनाया कि एक साल, भाई सीबीआई क्यों करेगी?
किससे बात कर रहे हैं फोन पे? हम्म।
अभी तक का जो पूरा हिसाब किताब रहा है, एग्जाम्पल रहे हैं, उसमें है कि रेलवे की बॉडी जांच करेगी, उसके बाद देखेगी कि क्या पाया गया। लेकिन यहां पर खुद रेल मंत्री कहते हैं हमें पता चल गया है, जांच हुई नहीं, हमें पता चल गया है दोषी कौन है, दोषी को बख्शा नहीं जाएगा, कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी।
हम्म।
ये सब क्या चल रहा है? जो आप बात कर रहे हैं ना कि एक राजा हो गए हैं, राजा को भाप हो गया है, अनुमान हो गया है, दरअसल ये सारी साजिश बहुत प्लान्ड वे से रची गई कि नफरत फैला दी जाए, बता दिया जाए, क्योंकि हमारी आपकी बात तो कम लोगों तक पहुंचेगी।
हम्म। हम्म।
ये जो मस्जिद थी, ये जो मुसलमान था, और यहाँ पे मैं दर्शकों को ये बताना चाहूंगी कि जिस व्यक्ति की फोटो छापी गई, तमाम जगहों पे आई, व्हाट्सएप पे और Twitter पे, वह व्यक्ति आंध्र प्रदेश के एक स्टेशन मास्टर हैं और उनके ऊपर इतना आरोप, इतना प्रेशर लगा कि उनको कुछ दिनों के लिए अंदर होना पड़ा, क्योंकि हर जगह उनकी फोटो थी कि ये साजिश में शामिल हैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो ये जो एक खिलवाड़ चल रहा है हमारी आपकी जिंदगियों के साथ, सवाल ये होना चाहिए था कि कौन जिम्मेदार है, क्यों नहीं डेवलपमेंट हुआ, क्यों नहीं इंटरलॉकिंग सिस्टम को ठीक किया गया, वो सब गायब है अभिसार।
बिल्कुल। हम्म।
चर्चा सिर्फ साजिश और साजिश की है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया भाषा और Urmilesh, आप दोनों का। India ki Baat में बस इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।